किसान भाइयों, मूंगफली की फसल में सल्फर का प्रयोग कब करना चाहिए, सल्फर कौन सा देना चाहिए, दानेदार या पाउडर या लिक्विड, मूंगफली में सल्फर देने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को अन्य किसान भाइयों तक भी शेयर कर सकते हैं। किसान भाइयों, मूंगफली एक तेल वर्गीय फसल है, जिस कारण मूंगफली की फसल में सल्फर तत्व का प्रयोग बहुत से किसान भाई करते हैं, क्योंकि तेल वर्गीय फसलों में सल्फर की कमी सबसे पहले देखी जाती है और सल्फर का प्रयोग करने से किसानों को फसल में काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है। किसान भाइयों, अगर आप खेत की तैयारी के समय, जैसे कि आप बरसात में मूंगफली लगा रहे हैं और गर्मी के मौसम में ही आपने सिंगल सुपर फास्फेट खेत में बिखेर कर अच्छी तरह से जुताई करने के बाद मूंगफली की बुवाई करी है, तो खेत में सल्फर की उतनी ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। इसके अलावा आपने अभी तक मूंगफली के खेत में एक भी बार सल्फर तत्व का प्रयोग नहीं किया है, तो उस कंडीशन में किसानों को सल्फर का प्रयोग करना चाहिए। और बात करें कि किसान भाई सल्फर कौन सा प्रयोग करे, एक आता है सल्फर बेंटोनाइट नब्बे प्रतिशत, जिसमें नब्बे प्रतिशत सल्फर और दस प्रतिशत बेंटोनाइट की मात्रा पाई जाती है। यह दाल के आकार में नजर आता है। दानेदार के रूप में इसका प्रयोग अगर आप करते हैं तो मूंगफली की बुवाई के बाद शुरुआती पंद्रह बीस दिन में प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि सल्फर दानेदार को गलने में समय लगता है, जिससे आपको रिजल्ट भी धीरे धीरे मिलता है। अगर आप बुवाई के बाद प्रयोग कर रहे हैं शुरुआती दिनों में, तो आप सल्फर बेंटोनाइट का पाँच से आठ के जी प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। वहीं अगर आप सल्फर पाउडर का प्रयोग करते हैं तो इसका रिजल्ट मूंगफली में काफ़ी बढ़िया देखा जाता है। आप सल्फर अस्सी प्रतिशत जो पाउडर के फॉर्म में आता है उसका प्रयोग मूंगफली में कभी भी कर सकते हैं, जिससे आपको दो से चार दिन के अंतर्गत ही रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। किसान भाइयों, आप इसका प्रयोग यूरिया के साथ मिलाकर भी कर सकते हैं। थोड़ी मात्रा में यूरिया के साथ आप मिक्स करें, क्योंकि मूंगफली में ज़्यादा यूरिया भी नहीं देना है। इसके साथ आप रेत में मिलाकर भी सल्फर का प्रयोग कर सकते हैं। सबसे बढ़िया है कि आप थोड़ी मात्रा में यूरिया ले लीजिए, उसी के साथ आप सल्फर पाउडर को मिलाकर प्रति एकड़ के हिसाब से दो से चार के जी के हिसाब से मूंगफली की फसल में छिड़काव कर सकते हैं। वहीं किसान भाई बहुत से सल्फर का स्प्रे भी करते हैं। अगर आप सल्फर का स्प्रे करते हैं तो उससे भी आपको बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। लेकिन सल्फर का स्प्रे करने के लिए सल्फर का अलग कॉम्बिनेशन आता है, तो उसका प्रयोग आपको करना चाहिए। सल्फर की कमी के कारण मूंगफली की फसल में पीलापन आता है, पूरा खेत पीला पड़ जाता है या फसल कमज़ोर रहती है। मूंगफली के दानों में तेल की मात्रा कम निकलती है, जिससे किसानों को नुकसान होता है और मूंगफली का उत्पादन कम निकलता है। अगर किसान भाई मूंगफली के खेत में सल्फर तत्व का प्रयोग करते हैं तो मूंगफली पीली नहीं पड़ती है, दानों में वजन बनता है, दानों में तेल की मात्रा बढ़ती है, जिस उत्पादन में बढ़ोतरी होती है। किसान भाइयों, आप भी अगर मूंगफली की खेती कर रहे हैं तो इस प्रकार से मूंगफली में सल्फर का प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, वीडियो को अन्य किसान दोस्तों तक भी शेयर करें।